हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम दुर्गेश है और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Java server pages, that means JSP। और जी हाँ, हम लोग क्या करने वाले हैं इस वीडियो से JSP start करने वाले हैं और हम लोग सीखेंगे कंप्लीट JSP कि JSP क्या होती है, इसे क्यों यूज़ करना चाहिए और JSP को कैसे यूज़ करना चाहिए वेब एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए। तो चलिए बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पे हमने servlet की प्लेलिस्ट बनाई थी, उसको आप जाके एक्सेस कर लीजिए, जिससे होगा क्या कि हम लोग JSP जब सीखेंगे तो servlet की ज़रूरत पड़ेगी और अगर आपको servlet आएगा तो आप JSP उतने ही अच्छे तरीके से यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि हमें पता है कि JSP में ज़्यादा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। JSP में आपको वही सारे कॉन्सेप्ट अप्लाई करने हैं जो आपने Java servlet में सीखे हैं, चाहे फिर वो servlet कॉन्टेक्स्ट का कॉन्सेप्ट हो, रिक्वेस्ट प्रोसेसिंग का कॉन्सेप्ट हो, रिस्पॉन्स जनरेट करने का कॉन्सेप्ट हो, रिक्वेस्ट डिस्पैचर का कॉन्सेप्ट हो, वो सारे कॉन्सेप्ट वही अप्लाई होंगे जो आपने servlet में सीखे। तो आप जाके प्लेलिस्ट को एक्सेस करिए, सारी वीडियोस को देखिए, उसके बाद आप JSP को अच्छे से सीख सकते हैं। तो हम लोग इस वीडियो में JSP start करने जा रहे हैं और इस JSP के बाद हम लोग क्या करेंगे, प्रोजेक्ट भी डेवलप करेंगे servlet, JSP और MySQL वगैरह को यूज़ करके एक साथ वेबसाइट हम लोग डेवलप करेंगे। चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हम लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, JSP is a extension of servlet technology, but JSP provide more functionality than servlet. Sir JSP क्या है, servlet का एक्सटेंशन पार्ट है। That means servlet में बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, उनको रिजॉल्व करके बनाया गया JSP, और JSP से कोडिंग क्या हो जाएगी, बहुत ही आसान हो जाएगी। तो JSP भी एक तरीके का servlet जैसा ही वर्क करेगा, ये भी सर्वर साइड पे चलेगा और सर्वर साइड पे अगर चलता है तो ये भी JSP की हेल्प से भी हम लोग क्या कर पाएंगे, रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर पाएंगे, प्रोसेस कर पाएंगे और फिर हम रिस्पॉन्स जनरेट कर पाएंगे। एग्जैक्टली वही काम कर पाएंगे जो servlet करता था, बट JSP हमें और भी फीचर्स प्रोवाइड करेगा और भी फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करेगा, जिसकी हेल्प से हमारी जो कोडिंग होगी वो बहुत ईजी हो जाएगी। हम बहुत आसानी से क्या कर पाएंगे, कोडिंग कर पाएंगे और हम अपने कोड को बहुत आसानी से मेंटेन कर सकते हैं। इससे होगा क्या, फास्ट डेवलपमेंट होगा। और फास्ट डेवलपमेंट इसलिए भी होगा, अभी हम लोग जब सीखेंगे डिसएडवांटेज क्या servlet की तो और भी चीज़ें समझ पाएंगे। और एक चीज़ हमको और समझना चाहिए कि servlet से हमें JSP में बहुत ही कम कोड लिखना पड़ेगा। और अगर आप लोग किसी ने भी PHP सीखा है पहले या फिर ASP.NET वगैरह सीखा है तो ये JSP एकदम उसी की तरह है। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि एक्चुअली करना क्या होगा JSP में और JSP होता क्या है। तो let us suppose हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग पहले servlet के बारे में थोड़ी सी चीज़ें सीखते हैं कि servlet में हम लोगों ने किया क्या था। तो ये होता था हमारा servlet, और servlet हम लोग क्या करते थे, सर्वर पे रख देते थे। जब इस servlet को कोई यहाँ पे रिक्वेस्ट मिलती थी, let us suppose इसको कोई रिक्वेस्ट मिली, और ये रिक्वेस्ट किसी क्लाइंट ने भेजी है, रिक्वेस्ट आ गई हमारे पास। ये सर्वर क्या करता था, उस रिक्वेस्ट को प्रोसेस करता था, that means request को एक्सेप्ट करता था यहाँ पे सर्वलेट का, और हम लोग यहाँ पे लिख देते थे do get या do post method, और वो मेथड चल जाता था। That means ये क्या करेगा, सर्वलेट की रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा और प्रोसेस करने की कोशिश करेगा। That means जो लॉजिक हम लोगों ने लिखा था वो लॉजिक यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा। जब सारा काम प्रोसेसिंग लॉजिक एग्जीक्यूट हो जाएगा उसके बाद हम लोग यहाँ से आउटपुट जनरेट करते थे। That means यहाँ से हम लोग प्रिंट करते थे HTML, हम लोग प्रिंट करते थे HTML, यहाँ से हम लोग प्रिंट करते थे HTML। और आपने बहुत बार जब हम वीडियोस बना रहे थे, वीडियोस में पढ़ा रहे थे, तो आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा कि हम क्या करते थे out.println और फिर इसके अंदर हम क्या लिखते थे, अपने टैग्स लिखते थे h1, फिर हम अपना कंटेंट लिख देते थे hi this is welcome page, ऐसा करके हम बहुत सारा कोड लिख देते थे और फिर टैग को बंद कर देते थे। इसी तरह जितना भी HTML लिखना होता था हम क्या करते थे, यहाँ पे लिख देते थे सारा HTML, जितना भी आपको लिखना है सारा HTML हम यहाँ पे लिख देते थे। उसके बाद क्या होता था, ये यही HTML यहाँ से जाता था रेस्पॉन्स, यही HTML यहाँ से रेस्पॉन्स में जाता था और हमें यहाँ पे रेस्पॉन्स हम लोग सर्वलेट से दे देते थे। अब जो रेस्पॉन्स यहाँ से गया है वो HTML गया है, HTML, क्योंकि जो रिस्पॉन्स गया है वो ब्राउज़र को गया है, तो जब यहाँ से रिस्पॉन्स HTML का जाएगा तभी आपका ब्राउज़र समझ पाएगा वहाँ पे। अदरवाइज अगर आप यहाँ से कुछ और भेज दोगे, जावा भेज दोगे, तो ब्राउज़र समझ ही नहीं पाएगा, क्योंकि रिक्वेस्ट ब्राउज़र ने किया था। That means हमारा प्रोसेसिंग लॉजिक सर्वलेट चला और उसके बाद हम लोगों ने यहाँ से रिस्पॉन्स दे दिया। बट इस सर्वलेट के साथ बहुत ज़्यादा दिक्कत है। आप खुद सोचो, जो आपके पेजेस होते हैं वो बहुत बड़े बड़े होते हैं और बहुत ज़्यादा स्टाइल्स होती है उसमें, बहुत ज़्यादा HTML का कोड होता है, बहुत ज़्यादा जावास्क्रिप्ट का कोड होता है, तो आपको सारा कोड out.println के अंदर लिखना पड़ेगा। बहुत ही मुश्किल काम है कि आप पूरी की पूरी डिज़ाइनिंग out.println एक स्ट्रिंग डबल कोट्स के अंदर कर पाओ। तो ये प्रॉब्लम सारी देखने के बाद अभी हम लोग और भी डिटेल में ये सारी प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे कि सर्वर के साथ प्रॉब्लम क्या थी। बट ये सारी प्रॉब्लम्स देखने के बाद सन माइक्रोसिस्टम ने क्या किया, सन माइक्रोसिस्टम ने बोला कि भैया हमारे पास एक सोल्यूशन है, आप सर्वलेट की जगह JSP use कर सकते हो और इस काम को रिवर्स कर सकते हो। जैसे अभी क्या हो रहा है, ये एक्चुअली हमारा है dynamic page. Dynamic page that means it is your Java content, servlet का कंटेंट है और ये प्रोड्यूस कर रहा है यहाँ से HTML। That means dynamic content produce कर रहा है HTML, static content को। आप खुद देखिए यहाँ पे जो जावा सर्वलेट है वो हमें आउटपुट दे रहा है एज अ HTML। तो लोगों ने कहा, सन माइक्रोसिस्टम ने कहा कि हमारे पास जो JSP है उसके अंदर आप क्या कर सकते हो, आप क्या कर सकते हो, सिंपल JSP के अंदर आप सबसे पहली चीज़, JSP एक सिंपल टाइप का पेज है HTML की तरह, तो हम लोग एक पेज बना लेंगे सिंपल। बट HTML से ये थोड़ा सा हट के है, HTML से थोड़ा सा हट के इसका कहने का मतलब है कि अगर आप HTML page index.html बनाते हो, index.html बनाते हो, तो क्योंकि ये JSP page है तो इसका एक्सटेंशन होगा .jsp, Java server pages. But ये थोड़ा सा HTML से मिलता जुलता होगा। सबसे पहली चीज़, JSP जो एक सिंपल पेज है, तो हम लोग को कोई भी JSP page बनाना है तो हम लोग का उसका एक्सटेंशन रखना होगा .jsp। चलिए भाई हमने रख दिया। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अगर आपने .jsp extension रख दिया तो अब आपको बहुत सारा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि JSP support करेगा HTML। HTML इसके अंदर आप लिख सकते हो। That means आप यहाँ पे टैग स्टार्ट कर सकते हो, आप यहाँ पे हेड लिख सकते हो, बॉडी लिख सकते हो, नॉर्मली लिख सकते हो, नॉर्मली जैसे आप HTML लिखते हो वैसा लिख सकते हो। साथ ही साथ में अगर आपको CSS की ज़रूरत पड़ गई तो आप इसके अंदर CSS भी लिख सकते हो, जैसे HTML के अंदर लिखते थे। आप HTML लिखोगे, उसके अंदर हेड लिखोगे, उसके अंदर जाके अगर आपको इंटरनल CSS लिखनी है तो CSS लिख सकते हो, इनलाइन CSS लिखनी है CSS लिख सकते हो। अगर आपको JavaScript की ज़रूरत पड़ेगी तो वो भी आप इसके अंदर लिख सकते हो। JavaScript आप स्क्रिप्ट टैग लगा दो, JavaScript लिखना स्टार्ट कर दो। That means index.html के पास वो सारी पेजेस, वो सारी फंक्शनैलिटी हैं जो आपके HTML page के पास होती हैं। HTML page में भी हम लोग HTML लिख लेते हैं, CSS लिख लेते हैं और JavaScript भी लिख लेते हैं। Index.jsp page में भी हम लोग क्या कर पाएंगे, HTML भी लिख पाएंगे, CSS भी लिख पाएंगे और JavaScript भी लिख पाएंगे। बट एडिशनली हम लोग क्या कर सकते हैं, प्लस एडिशनली हम लोग क्या कर सकते हैं, JSP page में हम लोग जावा को भी एम्बेड कर सकते हैं। That means हम पूरी जावा लिख सकते हैं with the help of tags. तो हमें सन माइक्रोसिस्टम ने कुछ टैग दिया, उन्हीं टैग्स की हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, जावा को भी इसी के अंदर लिख सकते हैं। That means अब हमें servlet में हम लोग क्या करते थे, servlet में हम लोग जावा के अंदर HTML लिखते थे और JSP के अंदर हम लोग क्या करेंगे, HTML के अंदर हम लोग जावा का कोड लिखेंगे जहां भी आपको ज़रूरत पड़ेगी। That means आपने यहाँ से स्टार्ट तो किया, HTML, CSS, JavaScript सबको लिखना शुरू किया, डिजाइनिंग शुरू किया, जहाँ जहाँ आपको जावा की ज़रूरत पड़ गई वहाँ वहाँ आप टैग लगा के जावा यूज़ कर सकते हो। सिंपली यही लॉजिक है JSP का। इससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी सॉल्व। तो JSP simply एक पेज है जो हमें ये फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करता है कि आप HTML, CSS, JavaScript के साथ जावा का कोड भी एम्बेड कर सको और रन टाइम पे ये सारी चीज़ें ट्रांसलेट हो जाएंगी। ट्रांसलेटर इसे ट्रांसलेट करके ऑटो जनरेटेड servlet क्रिएट कर देगा। तो बैकएंड का सारा काम एग्जैक्ट सेम है, चेंज हुआ है सारा फ्रंट एंड, हमारे लिए और आसान कर दिया गया जावा servlet के साथ, जावा वेब एप्लीकेशन के साथ कोडिंग करने के लिए।